Good morning to all of you dear students. आज हम बात करेंगे फ्रीक्वेंसी Modulated Cyclotron. ये बीएससी के फोर्थ सेमेस्टर का डीएससी का एक टॉपिक है। डियर स्टूडेंट्स, हम जानते हैं सबसे पहले तो साइक्लोट्रॉन के बारे में कि साइक्लोट्रॉन एक ऐसी डिवाइस होती है जो क्या करती है, चार्ज पार्टिकल जो होती है उसे एक्सेलरेट करती है। तो चार्ज पार्टिकल को बहुत ज़्यादा एनर्जी देती है, जिससे चार्ज पार्टिकल जो होता है वो मूव करते हुए न्यूक्लियर रिएक्शन के लिए जिसका हम यूज़ कर पाते हैं। तो यहाँ नई चीज़ क्या है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड, यानी कि यहाँ पर फ्रीक्वेंसी को मॉड्यूलेट करके एक साइक्लोट्रॉन बनाया गया है, जिसे हम सिंक्रो साइक्लोट्रॉन भी कहते हैं या Synchrotron के रूप में भी इसे हम देख सकते हैं। तो जब साइक्लोट्रॉन पर फ्रीक्वेंसी को मॉड्यूलेट किया जाता है तो जो डिवाइस बनती है वो होती है, या तो जो मशीन बनती है वो होती है फ्रीक्वेंसी Modulated Cyclotron. तो आप समझ गए होंगे फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड की मीनिंग क्या है। ये तो हमने कह दिया कि फ्रीक्वेंसी का मॉड्यूलन कीजिए। इसकी मीनिंग ये है कि जो भी हम फ्रीक्वेंसी अप्लाई करते हैं साइक्लोट्रॉन पे, जो भी ऑसिलेटरी फ्रीक्वेंसी हम जितने भी हर्ट्ज की अप्लाई करते हैं, वो फ्रीक्वेंसी को हमें रिजोनेंट रखना है किसके साथ, जो स, जो आपका सर्पिलाकार पथ है, जो ये पाथ दिख रहा है, उस पाथ की जो फ्रीक्वेंसी होगी उसके साथ हमें इसे रिजोनेंट रखना है। रिजोनेंट मतलब आप समझते हैं उसे अनुनादी करके रखना है, इक्वल करके रखना है। तो चलिए देखते हैं, इस मशीन को समझते हैं कि क्या इसमें साइक्लोट्रॉन से अलग है, इसके बारे में बात करते हैं और क्यों हम इसको पढ़ रहे हैं इसके बारे में भी बात करते हैं। Limitation of cyclotron. Students, cyclotrons में बहुत सारे लिमिटेशन थी। मैं एक लिमिटेशन की बहुत इंपॉर्टेंट जो है उसी की बात करूंगा कि we can't increase the velocity of charge particle from a particular velocity. हम जानते हैं कि साइक्लोट्रॉन में हम चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी जो है उसे इंक्रीज करते हैं, करते करते बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं, पर एक पर्टिकुलर वेलोसिटी से उसकी वेलोसिटी को हम इंक्रीज नहीं कर पाते हैं। यहाँ एक लिमिटेशन है। ये क्वेश्चन आपको याद होगा, हम साइक्लोट्रॉन जब पढ़े थे तो इसके बारे में भी डिस्कस हुआ था, m equal to m naught root of one minus v square by c square. अगर हम v जो कि चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी है वो c के इक्वल ले लेते हैं तो डेफिनेटली m इनफाइनाइट हो जाएगा, यानी कि फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, और फ्रीक्वेंसी जीरो हुई तो एनर्जी जीरो, जिससे चार्ज पार्टिकल जो है वो आ, को एनर्जी नहीं मिलेगी तो एक्सेलरेट भी नहीं होगा, है ना। तो now to overcome this limitation we use synchro cyclotron और, और फ्रीक्वेंसी Modulated Cyclotron. हम चाहते हैं कि वो जो वेलोसिटी है वो बनी रहे, वेलोसिटी लगातार बनी रहे, उसके लिए हम फ्रीक्वेंसी जो है वो पॉजिटिव चाहते हैं और फ्रीक्वेंसी को हम मॉड्यूलेट करके यहाँ पर एक नई डिवाइस साइक्लोट्रॉन में ही बनाते हैं, जिसे हम कहते हैं सिंक्रो साइक्लोट्रॉन और फ्रीक्वेंसी Modulated Cyclotron. चलिए देखते हैं।
Synchrotron या frequency modulated cyclotron. If the applied radio frequency is resonance to the frequency of spiral path frequency with constant magnetic field, यानी कि जो चुंबकीय क्षेत्र है उसे यहाँ पर स्थिर रखना होगा। चुंबकीय क्षेत्र को स्थिर रखकर जब आरोपित किए जाने वाली रेडियो फ्रीक्वेंसी को हम सर्पिलाकार पथ की फ्रीक्वेंसी के क्या करते हैं, रिजोनेंट करते हैं, अनुनादी करते हैं, तब ये एक नई डिवाइस हमारे पास आती है जिसे हम साइक्लोसिंक्रोट्रॉन के नाम से जानते हैं। और यही वो वर्क है जिसके कारण हम जो फ्रीक्वेंसी जीरो होने वाली थी या मास जो इनफाइनाइट होने वाला था उसे रोक पाते हैं, उस उस ड्रॉबैक को हम इसमें ओवरकम कर पाते हैं। If we apply this in cyclotron then it is called the synchrocyclotron और फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड साइक्लोट्रॉन। मतलब साइक्लोट्रॉन से ही हम इसे तैयार कर सकते हैं। अगर साइक्लोट्रॉन में हम ये मेथड या ये फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन करते हैं, रिजोनेंस की कंडीशन लेते हैं, तो इसे हम सिंक्रोसाइक्लोट्रॉन के नाम से बता सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं इसके इसे समझने की। और हम जानते हैं कि साइक्लोट्रॉन में हमने पढ़ा था कि जो साइक्लोट्रॉन की फ्रीक्वेंसी होती है एफ, वो होती है Q B upon two pi M के फॉर्म में शो होती है। अब अगर हम वेलोसिटी को इंक्रीज करेंगे तो उस कंडीशन में डेफिनेटली मास जो होगा वो डिक्रीज, मास जो होगा वो इंक्रीज होते जाएगा, मास जो होगा वो बढ़ता जाएगा। और अगर वेलोसिटी सी के इक्वल आ, आ जाएगी तो मास जो है वो इनफाइनाइट होगा, और अगर मास इनफाइनाइट होगा तो उस कंडीशन में जो फ्रीक्वेंसी होगी वो जीरो हो जाएगी। सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक है वो यहाँ पर यही है। सो क्यूबी अपॉन हमने इस वैल्यू को, एम की जो वैल्यू को है, है उसे हमने यहाँ पुट किया। यहाँ पुट करने के बाद ये हमारे पास कुछ इस तरह से आ गया, M naught upon root of. फिर हम ये न्यूमरेटर में इसको ले लिया हमने, जिससे हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी का नया फॉर्मूला आया वो कुछ इस तरह से आया। इससे क्लियर है कि अगर हमने v को जीरो किया तो डेफिनेटली f भी जीरो हो जाएगा। सॉरी, यदि हमने v को c किया तो उस कंडीशन में f zero होगा, और इसी को हमें अवॉइड करना है, और यही अवॉइड करने वाला जो मशीन है वो है frequency modulated cyclotron. Now construction and working of the frequency modulated cyclotron. अगर आप बात करेंगे तो इसकी वर्किंग प्रिंसिपल जो होते हैं वो फेस स्टेबिलिटी प्रिंसिपल और डिफरेंट डिफरेंट प्रिंसिपल हमें देखने को मिलते हैं। यहाँ नॉर्मल जनरल मैं इसके कंस्ट्रक्शन और वर्किंग की बात करूंगा। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये जो फिगर है उसमें क्या खास बात है। साइक्लोट्रॉन जब हमने पढ़ा था तो हमने देखा था कि दो डीज हुआ करते थे। डी जो होते थे वो एक इस तरह से एक डी होता था और एक दूसरा इस तरह से डी होता था। तो हमको याद है कि दो डीज हुआ करते थे और जो चार्ज का सोर्स रहता था, आयन सोर्स रहता था, वो बीच में रहता था, और यहाँ पर हम जो है वो उसमें electric field, oscillatory electric field apply करते थे। यहाँ खास बात है कि यहाँ सिंगल डी है। आप ध्यान से देखिए कि डी जो है वो सिर्फ एक ही है।
है ना। और ये डी जो है वो एक वैक्यूम चैम्बर जो बना हुआ है, आप देख रहे हैं, उस वैक्यूम चैम्बर के अंदर रखा हुआ है, जिस पर हमने एक फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड सोर्स जो है यहाँ पर अप्लाई किया हुआ है, जिसमें हम फ्रीक्वेंसी को वेरी कर सकते हैं। यहाँ एक मैग्नेटिक डिफ्लेक्टर और एक इलेक्ट्रिक डिफ्लेक्टर दोनों लगा हुआ है। ये आयन का सोर्स है जहाँ से हम आयन इस वैक्यूम चैम्बर में इंसर्ट करते हैं। वैक्यूम चैम्बर से जब आयन यहाँ पर अंदर आते हैं तो उस कंडीशन में जब हाई फ्रीक्वेंसी और इलेक्ट्रिक फील्ड जब मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई होती है तो उस कंडीशन में ये सर्पिलाकार पथ या स्पाइरल जो आप देख रहे हैं उस फॉर्म में ये क्या करने लगते हैं, मूव करने लगते हैं और लगातार इनकी जो साइकिल होती है वो इंक्रीज होती जाती है। जितनी साइकिल ज़्यादा इंक्रीज होगी उतना ही ज़्यादा एनर्जी इनको मिलेगी और एक डिफ्लेक्टर के हेल्प से हम इसे बाहर निकाल देते हैं और जो भी रिक्वायर्ड कंडीशन न्यूक्लियर रिएक्शन में बम्बार्डिंग जो करनी होती है उसके लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये बेसिक इसका कंस्ट्रक्शन और कंस्ट्रक्शन वर्किंग में आप समझ रहे होंगे कि बहुत ज़्यादा खास बात यह है कि इसमें एक हमको ये समझ में आ रहा है कि एक डी से भी हम Cyclotron बना पा रहे हैं, है ना। अब यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, यहाँ जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बहुत हाई रहती है, बहुत हैवी मैग्नेटिक फील्ड लगाई जाती है, है ना। और जो electric field, oscillatory electric field होता है वो लगभग 15 किलो वोल्ट तक का होता है। अब यहाँ से हम बात करें कि जो आ, हमको जो इसमें खास बात ध्यान देनी है वो ये है कि डिफ्लेक्टर से तो ये बाहर निकलता है कि आ, इसमें कंडीशन क्या लेते हैं। कंडीशन हम ये लेते हैं कि जो भी इसमें फ्रीक्वेंसी लेते हैं उसे इस तरह से मैनेज करते हैं कि जो ये सर्कुलर या स्पाइरल जो आपको दिख रहा है आ, जो पाथ है चार्ज पार्टिकल का या आयंस का, वो फ्रीक्वेंसी और ये फ्रीक्वेंसी दोनों फ्रीक्वेंसी क्या हो, रिजोनेंस हो, यानी कि दोनों फ्रीक्वेंसी इक्वल हो और इक्वल बनी रहे। ये कंडीशन इसमें करनी पड़ती है। इक्वल बनी रहेगी तो क्या होगा कि कभी भी फ्रीक्वेंसी जो है कितना भी हम रोटेशन करेंगे तो फ्रीक्वेंसी कभी भी क्या होगी, जीरो नहीं होगी और वेलोसिटी कंटिन्यूअसली क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। <clears throat> इसमें हम सबसे खास होता है जो ड्यूट्रॉन है, हीलियम है यानी कि अल्फा पार्टिकल है, प्रोटॉन है, इन सबको हम बहुत अधिक एनर्जी तक एक्सेलरेट कर सकते हैं। और इसमें जो हमें रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी या वेरिंग फ्रीक्वेंसी रखनी पड़ती है वो हर किसी चार्ज पार्टिकल के लिए या आयन के लिए जो है वो डिफरेंट डिफरेंट रखनी पड़ती है। इस पर आप एग्जांपल्स के तौर पर जान सकते हैं कि हीलियम के लिए जैसे हम फ्रीक्वेंसी रखते हैं आ, कुछ 11 मेगा हर्ट्ज की और थ्री सॉरी चार मेगा हर्ट्ज से लेकर 11 मेगा हर्ट्ज के बीच हीलियम के लिए रखते हैं या अल्फा पार्टिकल के लिए रखते हैं। चलिए इसके डेरिवेशन की बात करते हैं, क्या इसमें डिफरेंट है Cyclotron से, ये भी देखते हैं। Cyclotron फ्रीक्वेंसी के बारे में हमने पढ़ा था omega equal to Q B upon M होता है, या अगर हमने इसमें सी स्क्वायर सी स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गया Q B C square upon M C square, और omega equal to Q B C square M into C square जो है वो वैल्यू होती है एनर्जी की, जिसके लिए हमने यहाँ पर ई लिखा है। पर ये एनर्जी टोटल एनर्जी और टोटल एनर्जी को डिफाइन किया जाता है kinetic energy plus potential energy के फॉर्म में। तो यहाँ पोटेंशियल तो एम not सी स्क्वायर ही है, काइनेटिक एनर्जी को हम के से यू इंडिकेट कर रहे हैं। सो ये फिर ई की वैल्यू को हमने यहाँ पर पुट कर दिया, जिससे हमारे पास ओमेगा की नई वैल्यू आ गई। अब ओमेगा की वैल्यू में देखिए हमने यहाँ से एम not C square को कॉमन ले लिया तो one plus K upon M naught C square आ गया, यहाँ तक भी क्लियर है। ओमेगा चूंकि एक एंगुलर फ्रीक्वेंसी इसे लीनियर फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करें तो टू पाई एफ लिखते हैं, जिससे Q B M naught one plus K upon M naught C square, जहाँ से सी स्क्वायर और सी स्क्वायर क्या हो गया है, कैंसिल हो गया। अब टू पाई को हमने यहाँ से ट्रांसफर किया, जिससे टू पाई यहाँ आ गया, बाकी सब केसेस सेम है। और अगर हम देखें तो यहाँ पर ये जो Q B upon two pi M naught है, इसको हमने पहले भी पढ़ा है, जो कि Cyclotron की फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में होता है, है ना। तो क्यू बी अपॉन जैसे आप देख रहे हैं वहाँ पर Cyclotron की फ्रीक्वेंसी में ये रिजल्ट हमें मिलता था, पर यहाँ एम नॉट है, that means ये फ्रीक्वेंसी जो है वो नॉन रिलेटिव फ्रीक्वेंसी है, तो हम इसे एफ नॉट से इंडिकेट कर रहे हैं इस फ्रीक्वेंसी को, और हमारा रिमेनिंग पार्ट जो है वो सेम है। तो ये हमारी एफ नॉट फ्रीक्वेंसी है, और ये जो फ्रीक्वेंसी है वो हमारी साइक्लोसिंक्रोट्रॉन की जो फ्रीक्वेंसी है वो है। अब हम जानते हैं कि जो Cyclotron रेडियस होती है, पाथ का रेडियस, वो M V upon Q B के फॉर्म में होता है। अब एम वी हम जानते हैं कि मोमेंटम होता है, इसलिए हमने इसे मोमेंटम लिखा और सी का मल्टीप्लाई किया न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में। अब देखिए पी सी का हमने फॉर्मूला पहले पढ़ा है कि P C, P square C square equal to E square minus M square C to the power four. तो ये पी सी का फॉर्मूला जो रिलेटिविटी के फॉर्मूले में हम डिराइव करते हैं, वहाँ से हमने इसे लिखा है, और क्यू बी सी आपका एज यूजुअल सेम है। बट ई को हम जानते हैं कि K plus M naught C square है, तो ई को यहाँ एक्सपेंड किया कि ई स्क्वायर हमें चाहिए, तो ई स्क्वायर को एक्सपेंड किया तो ये वैल्यू हमें ई स्क्वायर की मिली, जिस ई स्क्वायर की वैल्यू को हमने यहाँ पर पुट किया, जिससे आप देखिए कि जो इक्वेशन नंबर टू जो है वहाँ पुट किया, तो इक्वेशन नंबर टू ये है हमारा। यहाँ पर ई की वैल्यू हमने डिटेल पुट की, ई स्क्वायर की value A plus B whole square के फॉर्म में, minus M naught square C to the power four हुआ, जिससे यहाँ पर जो वैल्यूज कैंसिल होनी है, ये वैल्यू और ये वैल्यू कैंसिल हो गई, जिससे हमारे पास E square plus two K M naught C square upon Q B C है। तो कहने का मतलब ये है कि जो रेडियस होती है सर्कुलर पथ की, वो एक्चुअली डिपेंड करती है काइनेटिक एनर्जी पे। तो जो आपका स्पाइरल पाथ है या जो सर्कुलर टाइप का जो पाथ आपको दिख रहा है चार्ज पार्टिकल का, उस वो उसकी जो रेडियस होती है वो जनरली काइनेटिक एनर्जी पे क्या करती है, डिपेंड करती है। एक लिमिटेशन इसकी भी है, क्योंकि ये पूरी तरह से इसमें एक लिमिटेशन और बसती है इस Synchrotron और साइक्लोसिंक्रोट्रॉन में, और वो लिमिटेशन ये है कि electron can not be accelerated by this machine. ये मशीन भी इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट नहीं कर सकती। इलेक्ट्रॉन have charge, पर हमने बात की थी पहले भी Cyclotron जब पढ़ा था कि इलेक्ट्रॉन को उससे त्वरित नहीं किया जा सकता, क्योंकि इलेक्ट्रॉन बहुत हल्का होता है, वो फ्लोट कर सकता है उसकी स्पीड बढ़ाने पर। पर एक और मशीन इसके बाद आप पढ़ेंगे जो कि होती है बीटाट्रॉन, और बीटाट्रॉन एक ऐसी यूनिट मशीन है जिसे हम यूज करते हैं इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करने के लिए। तो I think थोड़ा सा डिफरेंस आपको समझ में आया होगा, बहुत तो नहीं पर आपको क्लियर होगा कि मेन थिंग जो इसमें है ये फ्रीक्वेंसी को हम रिजोनेंट की कंडीशन में रखते हैं, जिसमें एक फेस स्टेबिलिटी प्रिंसिपल भी आपका होता है जिसमें फेस ज़ीरो होके फिर से निगेटिव आता है और फिर पॉजिटिव होता है, उससे भी हम इसे समझते हैं। पर I think आपको समझ में आया होगा कि Cyclotron और सिंक्रोसाइक्लोट्रॉन में क्या डिफरेंस है। Thank you very much.